नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि रोजवेस्ट टैबलेट का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, रोजवेस्ट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि रोजवेस्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। रोजवेस्ट एक ब्रांड नेम है। रोजवेस्ट टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रोसुवेस्टेटिन होता है। रोजवेस्ट टैबलेट 5 mg, 10 mg और 20 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। रोजवेस्ट टैबलेट का उपयोग शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है। रोजवेस्ट टैबलेट शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करती है और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाती है। बैड कोलेस्ट्रॉल को एलडीएल या लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को एचडीएल या हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। इसके अलावा रोजवेस्ट टैबलेट ट्राइग्लिसराइड्स के लेवल को भी कम करती है। ट्राइग्लिसराइड्स फैट की ही एक टाइप है जो ब्लड में पाई जाती है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे-धीरे कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है, जिसकी वजह से नसों में ब्लड का सर्कुलेशन कम होने लगता है। ब्लड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। यदि आप अपने शरीर के कोलेस्ट्रॉल के लेवल को अच्छी तरह से कम करना चाहते हैं तो आपको रोजवेस्ट टैबलेट को लेने के साथ-साथ कम कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट लेनी चाहिए और घी व ज्यादा तेल से बने भोजन को खाने से बचना चाहिए। इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन 2% से भी कम व्यक्तियों में रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, बदहजमी होना, शरीर में कमजोरी व थकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज होना और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है। कुछ व्यक्तियों में रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से लिवर डैमेज भी हो सकता है। इसके अलावा रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से शरीर की मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द और कमर में दर्द आदि साइड इफेक्ट्स भी रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अगर आपको रोजवेस्ट टैबलेट को लेने के बाद शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में बहुत तेज दर्द होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं। रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वजह से मांसपेशियों से मायोग्लोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो ब्लड में मिल जाता है, जिसकी वजह से किडनी भी डैमेज हो सकती है। वैसे रैब्डोमायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में रोजवेस्ट टैबलेट की वजह से रैब्डोमायोलिसिस भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि रोजवेस्ट टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। रोजवेस्ट टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में रोजवेस्ट 5 mg से लेकर रोजवेस्ट 10 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज्यादा होने पर डॉक्टर चार सप्ताह बाद रोजवेस्ट टैबलेट की डोज को बढ़ाकर रोजवेस्ट 20 mg से लेकर रोजवेस्ट 40 mg tablet को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। रोजवेस्ट टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको रोजवेस्ट टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि रोजवेस्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई बीमारी होने पर रोजवेस्ट टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रोजवेस्ट टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।